सभी को मेरा सादर प्रणाम और स्वागत करती हूँ आपका आज की खास पेशकश में। मैं सोनिया चौधरी और आप देख रहे हैं हमारे साथ Om proptech प्राइवेट लिमिटेड का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो साथियों, आज मैं एक नहीं, दो नहीं, तीन बहुत अच्छी अच्छी खबर के साथ और बेहद खास खबर के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। सबसे बड़ी खबर नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जुड़ी और उसके बाद बहुत अच्छी खबर फिल्म सिटी से जुड़ी हुई और वहीं जो छोटे साइज हैं अब उन पर बड़ा घर कैसे बना सकते हैं उससे जुड़ी हुई भी एक बहुत अच्छी खबर यमुना प्राधिकरण से निकलकर सामने आ रही है। जी हाँ, जो यमुना प्राधिकरण है उन्होंने जो एफ ए आर होता है फ्लोर, फ्लोर एरिया रेशियो, उसके बायलॉज में बहुत सारी चीज़ें चेंज करके, बहुत सारी चीज़ों में परिवर्तन करके लागू किए जाएंगे, वो भी जल्द से जल्द। तो बहुत बड़ी बड़ी खबर के साथ आज मैं हाजिर हूं। वहीं साथियों, एक तरफ new scheme residential RPS zero seven oblique दो हज़ार तेईस, लगभग एक लाख से ज़्यादा लोगों ने अपना पंजीकरण तो करा ही लिया है, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा संख्या में लोग अब अपनी जो पेमेंट है वो भी कर रहे हैं। और इतनी पेमेंट हो रही है अब कि जो वेबसाइट है यमुना प्राधिकरण की वो भी हैंग हो रही है, सर्वर बिजी आ रहा है, वेबसाइट पर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होने के कारण बहुत सारी समस्याओं को फेस करना पड़ रहा है जो भी एप्लीकेंट्स यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन की हमारी जो पाँच सौ नब्बे रुपये है वो डिडक्ट हो जा रही है, लेकिन फॉर्म ओपन नहीं हो पा रहा है, तो वो दोबारा फॉर्म कर रहे हैं और दोबारा पाँच सौ नब्बे डिडक्ट हो रहे हैं। तो बार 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 डिडक्ट ना कराएं, एक बार पाँच सौ नब्बे जमा होने के बाद थोड़ा सा पेशेंस बनाकर रखें और दोबारा से लॉगिन कर कर देखें कि ओपन हो रहा है या नहीं हो रहा है। बाकी घबराने की और पैनिक होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर अकाउंट से अमाउंट डिडक्ट हो गई है तो या तो रिवर्स आपके पास आएगी या फिर यमुना प्राधिकरण के के पास जाएगी, उसके बीच में कोई नहीं है कि हमारी पेमेंट कहीं और ना चली जाए, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। दो ही लोग हैं, या तो आपके पास रिटर्न आएगी या यमुना प्राधिकरण में चली जाएगी। तो स्कीम तो लगी हुई है और वहीं प्राधिकरण अपने विकास में और जो चीज़ें हैं, जो प्रोजेक्ट हैं, जो सपने हैं, उनको पूरा करने में लगातार लगा हुआ है। तो पहले एक बार डालते हैं स्क्रीन पर नजर। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के शुरू होने तक तैयार हो जाएंगी सड़क की कनेक्टिविटी। जी हाँ, जब नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट शुरू होने जा रहा है तो कनेक्टिविटी तो बेहद अहम मुद्दा होता है किसी भी एयरपोर्ट को जोड़ने के लिए और लोगों को एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए। तो बहुत सारी सड़कों का निर्माण हो रहा है, लगभग चार सड़क ऐसी बनकर तैयार हो जाएंगी जो नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को कनेक्ट करेंगे और इजी लोग एक जगह से दूसरी जगह आ पाएंगे। वहीं जल्द शुरू होगा यमुना सिटी में फिल्म सिटी का भी काम, बेहद जल्द शुरू होने वाला है। जो यमुना के sector 21 में फिल्म सिटी है उस पर काम, बल्कि बैठक में ये बात हुई कि छह महीने पर, छह महीने में ये प्रोजेक्ट धरातल पर काम करते हुए दिखना चाहिए कि यहाँ पर निर्माण कार्य शुरू हो गया है।
वहीं यमुना अथॉरिटी एरिया में बिल्डिंग बायलॉज में बदलाव। जी हाँ, ये भी बहुत बेहद खास खबर होगी कि यमुना अथॉरिटी ने बायलॉज चेंज किए हैं अपना कि कैसे जो फ्लैट हैं, जो मकान हैं, उनका एरिया छोटा होता है तो उस पर हम बड़े साइज का घर कैसे कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं और क्या-क्या बदलाव किए हैं वो भी हम आज वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताएंगे। पहले नजर डाल लेते हैं कुछ बिंदुओं पे। 8000 हो जाएगी सितंबर से कामगारों की संख्या एयरपोर्ट के शुरुआत में जो कारगर हो रहे हैं, अब जो सितंबर तक उनकी संख्या है वो लगभग आठ आठ हजार हो जाएगी जल्दी से जल्दी, और जो एयरपोर्ट है उसका निर्माण कैसे हो पाए। वहीं चार सड़कों से एयरपोर्ट को शुरुआत में मिल जाएगी कनेक्टिविटी और बहुत बड़ी मिलेगी राहत। 2024 अक्टूबर में यात्री सेवाओं की शुरुआत होगी नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से। जो यात्रियों की शुरुआत होगी वो तो अक्टूबर 2024 से यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिलेगी, लेकिन जो एयरपोर्ट का काम है वो हमें 2023 दिसंबर में ही लगभग पूरा होता हुआ नजर आएगा। जो यहाँ से हवाई जहाज की उड़ान है, जो विमान यहाँ से उड़ान भरेंगे वो जल्द ही हमें देखने को मिलेंगे 6 से 7 महीने में, लेकिन जो यहाँ से यात्री हवाई यात्रा कर पाएंगे उसमें अक्टूबर 2024 तक का हमें वेट करना पड़ेगा। तो ये बेहद खास खबर है साथियों। वहीं देख लेते हैं कि छोटे साइज के प्लॉट पर बना सकेंगे बड़े कमरे, तो कैसे बना सकेंगे वो ही आज हम आपको बताएंगे। यमुना अथॉरिटी एरिया में बिल्डिंग बायलॉज में बदलाव की तैयारी कर दी है प्राधिकरण ने। अभी तक क्या था कि जो भी हम फ्लैट लेते थे या जो भी हम प्लॉट लेते थे उसमें हमें जो एरिया है उसी में से बालकनी को छोड़ना पड़ता था, लेकिन अब बालकनी अलग होंगी और आपका जो एरिया है वो अलग होगा। ये बहुत बड़ा परिवर्तन है। जो लोग थोड़ा सा कंजेस्टेड समझते हैं कि छोटा हो जाता है हमारा घर बनाते समय। देखिए क्या-क्या चीजें हैं। एफएआर के दायरे से अलग मिलेगी बालकनी की सुविधाएं। एफएआर मतलब फ्लोर एरिया रेशियो, इससे अलग आपको बालकनी बनाने की सुविधाएं देने जा रहा है यमुना प्राधिकरण। वहीं बदलेगा पार्किंग का नियम, बना सकेंगे एवी चार्जिंग स्टेशन। अपने घर में ही एवी चार्जिंग स्टेशन आप बना सकते हैं। जैसे अब जो भी स्कूटी आ रही हैं, जो भी व्हीकल्स आ रहे हैं, वो इलेक्ट्रॉनिक्स आ रहे हैं, तो हमें चार्जिंग करने में इधर-उधर जाना पड़ता है। तो अब अपने घर में ही हम इन व्हीकल्स को चार्ज कर सकते हैं और ये सुविधा हमें घर बैठे ही मिल सकती है। बोर्ड से अप्रूव के बाद शासन के पास भेजा गया है ये प्रस्ताव। बोर्ड से इसे मंजूरी मिल गई है, अब शासन के पास इस प्रस्ताव को भेजा गया है, उसके बाद ये नियम लागू होने लगेगा। अगले महीने शासन से जारी हो सकता है नोटिफिकेशन। एक अनुमान लगाया जा रहा है कि अगले महीने सितंबर में वहां से जारी हो सकता है नोटिफिकेशन।
मकान व फ्लैट दोनों में इसका लाभ मिलेगा, चाहे फिर वो मकान हो या वो फ्लैट, उसमें दोनों में ही ये कारगर साबित होगा और दोनों में ही इसका लाभ मिलेगा। कैसे? अभी स्थिति ये है कि कोई 1000 स्क्वायर फुट का फ्लैट लेता है, 1000 स्क्वायर फुट का, तो बालकनी, कमरे आदि सब मिलाकर करीब जो स्पेस बचता है वो लगभग 650 से 750 स्क्वायर फुट का कवर्ड एरिया उसे मिलता है। इस बदलाव के यह कवर्ड एरिया करीब साढ़े आठ सौ स्क्वायर फुट तक मिल सकेगा। इससे घर का साइज थोड़ा और बड़ा लगेगा। क्यों? अब इसे और थोड़ा सा साइज को बढ़ा दिया गया है, तो दोनों ही चीजों में राहत होगी, फ्लैट में भी और मकान में भी। पार्किंग के लिए होगा विकल्प। मकान बनाने के लिए 80 वर्ग मीटर के एरिया में एक कवर्ड पार्किंग अनिवार्य है। अगर 80 मीटर का आपका कोई भी घर है तो उसमें आपकी पार्किंग अनिवार्य कर दी गई है। नए बायलॉज में ये 100 वर्ग मीटर होने जा रहा है। जो 80 मीटर है वो 100 वर्ग मीटर में कन्वर्ट होने जा रहा है। आप 100 वर्ग मीटर या उससे अधिक पर मकान बनाएंगे तो एक कार पार्किंग स्पेस बनाना आपके लिए अनिवार्य हो जाएगा। आपको पार्किंग के लिए जगह छोड़नी होगी। तो ये बहुत बड़ी बड़ी खबर है। F A R floor area ratio से कैसे अलग स्पेस आपको मिल रहा है और कैसे आपका जो मकान है वो और बड़ा दिखेगा, जो साइज है वो और बड़ा हो जाएगा। तो साथियों, ये बेहद बेहद खास खबर थी और बेहद अच्छी खबर थी जुड़ी हुई कि क्या-क्या बायलॉज इसमें बदले जा रहे हैं। वहीं फिल्म सिटी की हमने बात करी, फिल्म सिटी भी बहुत जल्दी हमें धरातल पर देखने को मिलेगी। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट अपनी रफ्तार से हर दिन काम कर रहा है। 8000 की संख्या सितंबर तक यहाँ पे कारगरों की हो जाएगी जो यहाँ पर काम कर रहे हैं, और जल्द से जल्द इसकी शुरुआत हमें होते हुए अब नजर आएगी। बाकी स्कीम में सब अप्लाई करें, समय ज़्यादा बचा नहीं है, मात्र आज 25 तारीख है, 5 से 6 दिन आपके पास समय है, लेकिन थोड़ा सा धैर्य बनाकर चीज़ों में अप्लाई करें और फॉर्म को फिल करें, कोई भी गलती ना करें। कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है, लगातार हम लगे हुए हैं आपकी मदद में। सुबह से शाम तक लोगों के कॉल्स आते हैं, जवाब देने की कोशिश करते हैं। कुछ कॉल, कॉल मिस भी होती हैं क्योंकि एक के बाद एक के बाद एक कॉल आ रही है। तो अगर कोई भी ऐसा है कि जिसकी कोई क्वेरी है और उसके पास तक हमारी चीज़ें नहीं पहुंच पा रही हैं तो कृपया कर टेक्स्ट मैसेज वो छोड़ सकते हैं, हम उसके माध्यम से भी आपसे जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं। कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, स्क्रीन पर हमेशा नंबर मेंशन रहते हैं, nine eight double zero five double zero seven double zero, eight five one zero eight zero one eight zero one. साथियों, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट भी है W W dot Om proptech dot com, वहाँ आकर जाकर आप सारी जानकारी ले सकते हैं, क्या-क्या साइज है प्लॉट के, क्या-क्या एरिया है, किस पॉकेट में कितने प्लॉट्स हैं, सारी जानकारी उसमें आपको मिलेगी।
रिगार्डिंग यमुना प्राधिकरण और क्या क्या प्रोजेक्ट्स हैं, क्या क्या रनिंग में हैं, क्या क्या इंडस्ट्री आ चुकी हैं, सब कुछ आपको वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। बाकी जल्द मिलूंगी और अच्छी खबर के साथ, बड़ी खबर के साथ। अब लेती हूँ विदा और आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।